चीन की टेक कमपनी शौमी ने भारत में MI Electrical Toothbrush T300 लॉंच किया है कमपनी की वेबसाइट पर इसे 1299 रुपे कीमत के साथ लिस्ट किया गया है इसे क्राउन फंडिंग के तहत लॉंच किया गया है इसका मतलब ये है कि आप इस Toothbrush को शौप या फिर ऑनलाइन नहीं खरीद सकते अगर कमपनी को 1000 Toothbrush के लिए फंडिंग मिलती है तो ही आप इसे खरीद पाएंगे कमपनी अपने इस Electrical Toothbrush के डिलिवरी 10 मार्च से शुरू करेगी फीचर्स की बात की जाए तो कमपनी का दावा है कि ये ब्रेश 25 दिन की बैटरी बैकप के साथ आता है इसकी बैटरी को चार्ज करने के लिए USB-C टाइप एडॉक्टर का इस्तेमाल करना होगा ये IPX7 Water Resistance है इसका मतलब ये है कि यूजर इसे पानी में वाश कर सकता है ये डैमेज नहीं होगा प्लास्टिक ब्रेश हेड होने के चलते इसे स्टोर करने में आसानी होगी शोमी ने इस Electrical Brush में डियो पॉंट टाइनेक्स टेक क्लीन बेसल्स दिये गए है जो दो दातों के बीच में जाकर सफाई करने में सक्षम है इस ब्रेश में Magnetic Lativation Sonic Motor का इस्तेमाल किया गया है कमपनी का दावा है कि ये एक मिनिट में 31,000 बार वाइबरेट करता है इसमें दो ब्रेशिंग मोड उपलब्द है इसकी डिजाइन काफी सिंपल है इसे वाइड कलर वेरियंट में लॉंच किया गया है हाला कि अन्य ब्रेशों के बीच आप अपना ब्रेश पहचान सके इसलिए कमपनी ने इसमें एक कलरफुल रिंग के इस्तेमाल किया है जो तीन अलग-अलग रंगों में उपलब्द है ऐसे में आप आसानी से पहचान पाएंगे कि आपका शोम इलेक्ट्रिकल ब्रेश कौन सा है और कौन सा ब्रेश परिवार के अन्य सदस्य का है